हाल ही में फिरोजाबाद की SDM सदर कृतिराज का घूंगट वाला विडियो काफी वाइरल हो रहा था जिसमें ये दिखाया जा रहा था कि वे फिरोजाबाद के दीदा मई अस्पताल में घूंगट डालकर निरिक्षण करने जाती हैं और अस्पताल स्टाफ के गलत वहवार अविवस्थाओं का परदा फास करती हैं और ये स्तारी घटना होती है 12 मार्च को जिसके अगले ही दिन फिरोजाबाद के सबसे बड़े स्वास्ते अधिकारी जिला सीयमो मदन लाल भी वहां निरिक्षण करने पहुँच जाते हैं और मीडिया के सामने आकर S.D.M. सहिबा के सभी आरोपों को जूटा बताते हैं अब क्या इसमें कोई राजनी की चल रही है या फिसी तरीके का कोई मुद्दा है जिसे दबाने की कोशिस की जा रही है तो चलिए जानते हैं के लोगों का कहना है कि सरकार इस मुद्वे को दबाने की कोशिस कर रही है जब कि HTM साहिबा कृती राज इस मामले की सच्चाई को सामने रख रही हैं लोगों ने HTM साहिबा की बातों को सच ठहराते हुए बोला कि अस्पताल में सच मुझ ऐसी दिक्कते चल रही हैं लोगों को काफी मुश्किलों का तामना करना पड़ रहा है CMO के इस बयान के बाद मामला काफी आग पकड़ चुका है और अब आगे क्या होगा इस मामले में कुछ नहीं कहा जा सकता ऐसे में यह बात निकलके आती है कि क्या दीदा माई अस्पताल में जहां पर लोगों की इतनी शिकायते आ रही हैं कि अस्पताल का स्टाफ उनसे सही से वहवार नहीं करता उन्हें टाइम से दबाया नहीं दी जाती हैं स्टाफ की कमी की वज़े से लोगों को घंटों के रहना पड़ता है इन सब चीजों से क्या दीदामई अस्पताल को छुटकारा मिल पाएगा क्या दीदामई अस्पताल भी उन सुविधाओं का लाब उठा पाएगा जिनकी उम्मीद वहां के रहने वाले लोग कर रहे हैं SMS सरकार और SDM साहिबा के बीच ये मुद्धा कहां तक और क्या रुख लेगा कुछ नहीं बताया जा सकता और आज के इस वीडियो में वसितना ही मामने से जुड़ी और अपडेट के लिए देखते रहे हमारे चानल को लोगों से लोगों तक धन्यवाद